हाय, अब हम रसशास्त्र का अध्ययन करेंगे। रसशास्त्र बहुत ही इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट है और आयुर्वेद का चाहे कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, उसमें रसशास्त्र से लगभग चार से पाँच क्वेश्चंस हर साल पूछे जाते हैं। तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट है। इसको पढ़ने से पहले आपके पास में ये बुक होना बहुत ज़रूरी है। ये रसशास्त्र का एक बहुत ही सिंप्लीफाइड और बहुत ही स्टैंडर्ड मॉड्यूल है, ठीक है। तो ये आपने परचेज़ करना होगा, मैं आपको इसी बुक से पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। अब डॉक्टर आशीष पारीक यानी मेरी ये बुक आप परचेज़ कर लेंगे किसी भी आयुर्वेद शॉप पर या जहाँ पर आपको आयुर्वेद की बुक्स अवेलेबल होती हैं वहाँ पर, या ये अमेजन पर भी अवेलेबल है। आप इस बुक को परचेज़ करें, उसके बाद में आपको ये जो है रसशास्त्र पढ़ने में समझ में आएगा। तो इस बुक में जितने भी टॉपिक है रसशास्त्र के वो सभी एक जगह बहुत ही सिंप्लीफाइड और बहुत ही स्टैंडर्ड तरीके से बताए गए हैं। आयुर्वेद का कोई भी एग्जाम, चाहे से वो AIAPGET हो, यूपीएससी हो या ayurveda M.O. हो, ठीक है, या फिर कोई भी लेक्चरर है या पीएचडी एग्जामिनेशन है, उसमें ये बुक जो है पूरी तरह से कंप्लीट है। इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं जाएगा। और सबसे बड़ी बात है कि इस बुक में रसशास्त्र के 1100 क्वेश्चन भी जो हैं वो दिए गए हैं। अगर आप इस टॉपिक को पढ़ने के बाद में इन प्रैक्टिस के लिए इन क्वेश्चंस को लगा लेंगे तो आपका यहीं पर काम हो जाएगा, इससे बाहर कुछ भी नहीं जाने वाला है। और इसमें जो 100 क्वेश्चन लास्ट में दिए गए हैं, ठीक है, जैसे हम इसका देखते हैं, इंडेक्स देखते हैं, तो यहाँ पर ये बहुत बड़ी बुक नहीं है, ठीक है, सिर्फ लगभग डेढ़ सौ पेज की ये जो मॉड्यूल है और इसमें भी क्वेश्चंस हैं, केवल जो टॉपिक्स हैं वो तो केवल 88 पेज के अंदर ही हैं, ठीक है। वो बहुत ही सिंप्लीफाइड हैं, इसमें टेबल बहुत बनी हुई है। तो इसमें जो एडवांस लेवल क्वेश्चंस हैं, ठीक है, लास्ट में सौ क्वेश्चन जो हैं वो एडवांस लेवल वाले हैं। जैसे आजकल के जो पैटर्न है एग्जाम का कि उसमें ए आर वाले क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो वो ए आर मतलब असर्शन और रीजन वाले जो क्वेश्चंस हैं वो भी इसके अंदर दिए गए हैं। तो वो आजकल के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रैक्टिस के हिसाब से बड़े इंपॉर्टेंट हैं। तो इस बुक को आप लेंगे, उसके बाद ही आपको ये रसशास्त्र समझ में आएगा, ठीक है। तो हालांकि आप इसके अलावा और भी बहुत कुछ प्रेफर कर सकते हैं, नोट्स हैं, गाइड वगैरह हैं, परंतु उसके अंदर जो नोट्स हैं या जो मैटर है, ये जो सब्जेक्ट मटेरियल है वो पूरा कंप्लीट नहीं है, सफिशिएंट नहीं है। तो आज के हिसाब से बिल्कुल लेटेस्ट ये जो है मॉड्यूल है, ठीक है, और मैं आपको इसी से पढ़ाने वाला हूँ। आप एक बार इसको पढ़ के देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि जो रसशास्त्र है, कि क्योंकि रसशास्त्र की जो सबसे फेमस बुक है, जो रसरत्न समुच्चय है या रसतरंगिणी है, वो बड़ी फेमस बुक है और बहुत अच्छी बुक भी है, परंतु उनमें जो मैटर है वो सिस्टमेटिक नहीं है, इसलिए पढ़ने में वो बहुत इंटरेस्टिंग नहीं होती हैं, ठीक है। तो ये मेरा एक प्रयास है कि रसशास्त्र को बड़ा इंटरेस्टिंग बनाया जाए और।
होपफुली देखते हैं इसमें मैं कहाँ तक सफल हो पाता हूँ। ठीक है, तो हम आज से टॉपिक शुरू करते हैं। तो ये है रसशास्त्र का सामान्य परिचय, ये फर्स्ट टॉपिक हमारा टॉपिक रहेगा। तो रसशास्त्र के रुद्र जो है, रुद्र प्रथम भिषक हैं, जबकि प्रथम जो ब्रह्मा है वो प्रथम उपदेष्टा हैं। तो उपदेष्टा हो गए ब्रह्मा और भिषक हो गए रुद्र। ठीक है, ये ध्यान रखना है। रसशास्त्र के सबसे जो फेमस बुक है, सर्वाधिक मान्य और सर्वाधिक प्रचलित ग्रंथ जो है वो है रसरत्न समुच्चय। ठीक है, इसके लेखक हैं रस वाग्भट। यह ध्यान रखना, वाग्भट ने जो अष्टांग हृदय लिखी है, अष्टांग संग्रह लिखी है, ये है रस वाग्भट। वो अलग वाग्भट हैं, ये रस वाग्भट अलग है, जिनका काल है तेरहवीं सदी, जबकि जो वाग्भट हैं उनका काल छठी सदी है। इनके पिता का नाम है सेनगुप्त। इनके ग्रंथ में जो है तीस अध्याय हैं, उसमें एक से लेकर ग्यारह तक के अध्याय में रसशास्त्र का वर्णन है, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, जो फर्स्ट शुरुआत के जो ग्यारह चैप्टर्स हैं उसी पर रसशास्त्र हैं, बाकी जो बाद के जो चैप्टर्स हैं बारह से लेकर तीस तक हैं उसमें निदान है, चिकित्सा है, रसौषधि का योग, योगों का वर्णन है। ठीक है, वो हमारे लिए इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। जो शुरू के जो एक से ग्यारह के जो चैप्टर्स हैं वही रसशास्त्र के मुख्य अध्याय हैं। रसशास्त्र का जो मुख्य उद्देश्य है या जो प्रयोजन है वो है मोक्ष, जीवन मुक्ति। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, रसशास्त्र का जो मुख्य उद्देश्य है या जो प्रयोजन है वो है जीवन मुक्ति। इसके लिए रसोपनिषद जो ग्रंथ है उसका एक श्लोक है कि धर्मार्थम उपभोगानाम नष्ट राज विवृद्धये आयुर्यौवन लाभार्थम मुक्त्यर्थम च मोक्षणाम। ठीक है, कि रस, जो रसशास्त्र है उसका मुख्य प्रयोजन धातुवाद नहीं है, इसका परम प्रयोजन देह वेद द्वारा मुक्ति या मोक्ष है। ये किसने कहा है? रसोपनिषद। ठीक है, इसके लेखक हैं आचार्य सायण। ठीक है, हालांकि जब हम राष्ट्र जब लास्ट में पढ़ेंगे रसशास्त्र की हिस्ट्री तो वहाँ पर इन सभी के लेखकों के नाम हम लोगों ने पढ़ने ही पड़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ बहुत सी बार पूछे जाएंगे। तो रसोपनिषद मुख्य ग्रंथ है। ठीक है, आजकल प्रचलन में नहीं है। ठीक है, आजकल ये ग्रंथ देखने को नहीं मिलता, मतलब बहुत ही कम पॉपुलर है, जिसे लाइब्रेरीज वगैरह में देखने को मिलेगा। तो इसके जो ग्रंथ हैं, इस ग्रंथ के जो लेखक हैं वो हैं आचार्य सायण। नेक्स्ट है रस सिद्धि प्रदायक, तो टोटल है ट्वेंटी सेवन। ठीक है, प्रथम है इसके अंदर आदिम। आदिम मतलब जो है शिव, शिव को ही रुद्र भी कहा है ना, कि जो पढ़ा था हम लोगों ने, प्रथम भिषक भी है, रुद्र है। तो रस रत्न समुच्चय में सत्ताईस सिद्धों का वर्णन मिलता है। चौबीसवें सिद्ध हैं चरपटीनाथ। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, हालांकि बहुत पहले पूछा गया था, अभी लेटेस्ट इस तरह के क्वेश्चंस नहीं पूछते। पंचविध पूजा, ठीक है, तो रस पूजा के प्रकार जो है वो पांच हैं, याद रखना। रस पूजा के प्रकार हैं टोटल पांच। तो ये क्या है? महापातक नाशिनी, मतलब महापाप को नष्ट करने वाली है पंचविध पूजा। तो पहला हो गया भक्षण। भक्षण क्या है? पूर्व जन्मकृत रोग नाशक।
सेकंड हो गया स्पर्शन, तीसरा हो गया ध्यान। ध्यान जो है वो है ब्रह्म हत्या पापनुत, ठीक है, ब्रह्म हत्या का भी जो है पाप का नाश करती है। दान है, तुलादान से अश्वमेध यज्ञ का फल मिलता है। परिपूजन, ठीक है, परिपूजन मतलब अगर आप जो रस है उसकी पूजा करते हैं, ठीक है, तो क्रतुज, क्रतुज मतलब होता है यज्ञ, तो क्रतुज फलदायक है, ठीक है, क्रतुज मतलब यज्ञ है, तो यज्ञ मतलब यज्ञ करने के समान जो फल है वही आपको रस की पूजा करने से भी प्राप्त होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, पारद में अभ्रक का एक त्रुटि, त्रुटि मतलब होता है बहुत ही कम प्रमाण, बहुत ही चुटकी भर, अल्प प्रमाण में ग्रास या जारण करना। ये पढ़ेंगे हम लोग कि ग्रास या जारण क्या होता है, उसे हम लोग नैवेद्य कहते हैं, ठीक है। तो पारद में अभ्रक का एक त्रुटि प्रमाण में जारण करना नैवेद्य कहलाता है और ये प्रक्रिया शतक्रतुज मतलब सौ यज्ञ के बराबर फलदायक होती है। नेक्स्ट है, रस चिकित्सा को ही दैवी चिकित्सा भी कहा जाता है। रस शास्त्र में रस शब्द से लौह धातु, भस्म, कंद विष और पारद का ग्रहण किया जाता है, ठीक है। तो रस शास्त्र में रस का मतलब लौह धातु भी हो गया, ठीक है, या लौह भस्म भी हो गया, कंद विष भी हो गया और पारद भी हो गया। पारद के अगर हम गुण देखते हैं तो मूर्छित पारद रुजाहर है, बंधित पारद मुक्त करता है और मृत पारद अमर करता है। ये जो है एक दूसरे के विरोधी हो गए। जैसे मूर्छा हम देखते हैं, ठीक है, मूर्छा में अगर हम ये सोचें कि किसी वेदना की वजह से अगर जो है व्यक्ति मूर्छित हो गया तो ये रुजा कर रहा है, बंधा हुआ है, खुद तो बंधा हुआ है परंतु रोगी को मुक्त कर रहा है, खुद मृत है परंतु रोगी को अमर कर रहा है, ये जो भी इसको सेवन कर रहा है उसको अमर कर देता है। तो जस्ट इसके अपोजिट हो गए हैं। नेक्स्ट है, पारद के समान कोई अन्य द्रव्य करुणापूर्ण नहीं होता, ठीक है। पारद के दर्शन से करोड़ों गाय और हजारों स्वर्ण मुद्राएं दान करने के समान लाभ प्राप्त होता है, जिससे गौ कोटि भी स्वर्ण सहस्र दानात, ठीक है। तो अगर पारद को देख लिया तभी जो है हजारों प्रकार की या हजारों स्वर्ण मुद्राएं या गाय दान करने के समान लाभ प्राप्त होगा। फिर ये बहुत इंपॉर्टेंट रेफरेंस है, बहुत सी बार एग्जाम में पूछा गया है, इसको आपने डबल टिक करना है। सिद्धे रसे करिष्यामि निर्दारिद्र्यम इदम जगत, बहुत इंपॉर्टेंट है ये रस समुच्चय में, ठीक है, ये जो है रेफरेंस आता है और ये रस रत्न समुच्चय के अनुसार नागार्जुन का कथन है। रस रत्न समुच्चय के अनुसार नागार्जुन का कथन है कि सिद्धे रस्य करिष्यामि, कि मैं रस मतलब पारद को सिद्ध करूंगा और इस संसार से दरिद्रता को दूर कर डालूंगा, कि पारद को सिद्ध करूंगा और धातु जो धातुवाद करूंगा और धातुओं से स्वर्ण का निर्माण करूंगा और दरिद्रता मतलब गरीबी को मिटा दूंगा। तो ये कथन है नागार्जुन का रसरत्न समुच्चय के अनुसार।
ठीक है, नेक्स्ट है काष्ठ, जो काष्ठ औषधियाँ हैं वो नाग में, नाग वंग में, वंग ताम्र में, ताम्र रजत में, रजत स्वर्ण में और स्वर्ण पारद में लीन हो जाता है। ठीक है, ये एक सीक्वेंस है, आप इस सीक्वेंस को देख लेंगे। ठीक है, नेक्स्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है रसलिंग। ठीक है, तो रसलिंग ही रस भैरव भी है। तो हेमपत्र और रसेंद्र इसके निर्माण के लिए आवश्यक घटक हैं। अनुपात क्या हो गया, तीन जो है तीन निष्क हो गया हेमपत्र, ठीक है, मतलब स्वर्ण, और नौ निष्क हो गया रसेंद्र। जंबीर स्वरसयुक्त आरनाल मतलब कांजी, ठीक है, आरनाल जो है कांजी का सिनोनिम है, से पूर्ण दोला यंत्र में रसलिंग का पाक करते हैं। तो जंबीर स्वरस की भावना हो गई, आरनाल से भरा हुआ दोला यंत्र आपने लेना है, उसमें इसका पाक करना है। रसलिंग के निर्माण के समय अघोर मंत्र का जाप करना चाहिए, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है। जो वेदी है वो षटकोण और अष्टपत्र से युक्त होनी चाहिए। ठीक है, जो आप रसलिंग बना रहे हैं उसकी जो वेदी है वो षटकोण से युक्त या अष्टपत्र से युक्त होनी चाहिए। नेक्स्ट है रसशाला। रसशाला जो है नगर के यक्ष दिशा मतलब उत्तर दिशा में स्थित होनी चाहिए। त्र्यक्ष दिशा मतलब ईशान दिशा अथवा सहस्राक्ष, सहस्राक्ष मतलब होता है इंद्र, इंद्र ना, इंद्र को कहते हैं सहस्राक्ष, पूर्व दिशा में होनी, होनी चाहिए। इसके पास चार द्वार युक्त उपवन या बगीचा होना चाहिए। ठीक है, तो इसकी दिशाएं वगैरह कई बार पूछ लेते हैं एग्जाम वगैरह में। नेक्स्ट है रसशाला के घटक हैं गुरु, शिष्य, सेवक मतलब सहायक और कालिनी स्त्री, ये चार हो गए। ठीक है, नेक्स्ट है कालिनी स्त्री कौन सी है, जो कृष्ण पक्ष में पुष्पवती हो और शिष्य कालिनी स्त्री से युक्त होना चाहिए। ठीक है, जो कालिनी स्त्री है कृष्ण पक्ष में पुष्पवती होना चाहिए और जो शिष्य है वो कालिनी स्त्री से युक्त होना चाहिए। कालिनी के लिए एक रेफरेंस है, रसबंध प्रयोगे च उत्तमा सा रसायने, सा मतलब स्त्रीलिंग हो गया, इसका मतलब है वो कालिनी के लिए कहा गया कि रसबंध प्रयोग, जो कालिनी स्त्री है वो रसबंधन में, रस के प्रयोग में और रसायन कार्य कार्य में जो है श्रेष्ठ होती है। अगर कालिनी स्त्री अगर अवेलेबल ना हो, ठीक है, तो कालिनी स्त्री के अभाव में कोई भी जो तरुणी स्त्री है उसको प्रतिदिन एक कर्ष मात्रा में गंधक का सेवन करवाते हैं घृत के साथ 21 दिन तक, तो वह कालिनी के समान गुणवान हो जाती है। नेक्स्ट है रसौषधि की प्रधानता। ठीक है, ये रेफरेंस अच्छा है कि रस, जो रसौषधि है वो अल्प मात्रा में सेवन करते हैं, अल्प मात्रा उपयोगित्वात्, अरुचि अप्रसंगता, अरुचि को उत्पन्न नहीं करेगी। ठीक है, क्षिप्रम आरोग्यात, तुरंत ही आरोग्य मतलब स्वास्थ्य को प्रदान करती है। ठीक है, इसलिए औषधिभ्यो अधिको रस, तो रसौषधि जो है अन्य औषधियों से अधिक गुणवान होती है, अधिक, जो अधिक श्रेष्ठ होती है, ऐसा कथन है रसेंद्र सार संग्रह का।
ठीक है। नेक्स्ट ये एक जो है, एक फ्लो चार्ट बना हुआ है, टेबल बनी, मतलब जो है एक डायग्राम बना हुआ है। इसको हमने देखना है कि जो रसशाला है उसमें कौन-कौन से द्रव्य या कौन-कौन से जो कर्म है वो किस दिशा में होने चाहिए। इंपॉर्टेंट है, इसको आपने इंपॉर्टेंट मार्क करना है, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चंस हर बार पूछे जाते हैं। तो पहला हम देखते हैं कि जो पूर्व दिशा है, ठीक है, पूर्व दिशा बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मुख्य धातुएं हैं जो स्वर्ण है, रजत है, वो पूर्व दिशा के अंदर रखा जाएगा। रसलिंग अभी हमने देखा, रसलिंग को ही रस भैरव भी कहते हैं। तो इसका भी जो हम लोग देखेंगे स्थापना जो हम करेंगे या इसको रखेंगे वो है पूर्व दिशा के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट है ईशान दिशा। ईशान दिशा है भगवान शंकर का स्थान, ठीक है, और औषध की स्थापना। तो देखो हम लोग ई से ऐसे याद रखेंगे, ई से स्थापना, इसको हम याद रखने के लिए ऐसा करेंगे ई स्थापना, ठीक है। तो औषध की स्थापना ईशान दिशा में, औषध का संग्रहण भी एक ही बात हो गया। तो भगवान शिव का स्थान है ईशान दिशा में। नेक्स्ट है उत्तर दिशा। उत्तर दिशा में है मुंडलौह और तीक्ष्ण लौह, ठीक है, इसमें वेधन कर्म करते हैं, कुबेर का स्थान है, ठीक है। तो हम लोग इसको ऐसे याद रख सकते हैं, उत्तर को हम लोग याद रखेंगे मुत्तर, ठीक है। तो मुंडलौह हो गया और तीक्ष्ण हो गया, तो उत्तर मुत्तर हम लोग सिर्फ ऐसे याद रखने के हिसाब से है। तो मुंडलौह और तीक्ष्ण लौह हो गया उत्तर दिशा के अंदर। नेक्स्ट है वायव्य दिशा में शोषण कर्म तो हो ही जाएगा, वायु सुखाएगा और वायुदेव का स्थान है तो कुछ याद नहीं करना। नेक्स्ट है पश्चिम दिशा के अंदर। तो पश्चिम दिशा के अंदर वंग और कांतलोह आपने याद रखना है। वंग है, कांतलोह है, क्षालन कर्म आपने करना है, ठीक है। ये वरुण देव का स्थान है पश्चिम दिशा में, ठीक है, वरुण देव का स्थान है, क्षालन कर्म करना है, वंग और कांतलोह यहाँ पर है। नेक्स्ट है नैऋत्य दिशा ना, तो नैऋत्य दिशा के अंदर असुरों का कर्म है, ठीक है, और शस्त्र कर्म हो गया, शस्त्र कर्म असुरों का कार्य। दक्षिण दिशा के अंदर पाषाण कर्म कर रहे हैं, नाग और ताम्र, ठीक है, यम देवता का स्थान है, तो दक्षिण में यम देवता हैं, पाषाण कर्म कर रहे हैं, नाग और ताम्र का यहाँ पर है, ठीक है, नाग और ताम्र को हम लोग यहाँ पर स्थापित करते हैं। नेक्स्ट है आग्नेय दिशा, अग्निदेव का स्थान है और अग्निकर्म करते हैं, तो ये तो बिल्कुल ईजी है, याद हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपने इसको ये देखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ तक हमने ये जो रसशास्त्र का सामान्य परिचय है उसको देखा है। नेक्स्ट हम चैप्टर में देखेंगे परिभाषा प्रकरण की जो रसशास्त्र से संबंधित जो परिभाषा हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट परिभाषा हैं, उसको हम लोगों ने नेक्स्ट चैप्टर में देखना है। तो इसको हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। तो यहाँ पर जो परिभाषाएं हैं वो बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से, ठीक है, जो भी रसरत्न समुच्चय है, जो है रस तरंगिणी है, उसमें जितनी भी जो परिभाषाएं हैं वो यहाँ पर इस अध्याय में दी गई हैं। तो इसको फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे।